Hi guys, welcome back. iQOO ने 14,000 के नीचे एक और न्यू फ़ोन इंडिया में लॉन्च कर दिया। ये है iQOO Z6 Lite 5G Snapdragon 4 Gen 1 के साथ आपको मिलता है। इस फ़ोन में आपको मिलता है एंड्रॉइड 12 फनटच ओएस का लेटेस्ट अपडेट। इसके अंदर कस्टमाइजेशन की काफ़ी सेटिंग्स है, डिफरेंट चार्जिंग एनिमेशन आपको मिल जाते हैं, यूएसबी एनिमेशन है, एम्बिएंट लाइट इफेक्ट आपको मिल जाता है, कॉलिंग एंड नोटिफिकेशन के टाइम always on display इस फ़ोन के अंदर कैसे आपको अनेबल करने हैं लॉक स्क्रीन पर, तो इसके बारे में वीडियो में आगे बात करेंगे। फ्रंट कैमरा के अराउंड कैसे आपको नोच लाइट अनेबल करनी है, different live wallpaper gesture animation आपको मिल जाती है, कैसे आप गेस्चर शॉर्टकट्स को अनेबल कर सकते हैं, लॉक स्क्रीन को कैसे आप अपने अकॉर्डिंगली कस्टमाइज कर सकते हैं, डिफरेंट गेस्चर्स है, one handed mode, multi user different option आपको मिल जाते हैं, गेम टर्बो मोड है, वॉइस चेंजर का ऑप्शन आपको मिल जाता है, इसमें फ्लोटिंग विंडो की सेटिंग्स है, कैसे सारी सेटिंग्स को आपको अनेबल करना है वीडियो में आगे बात करेंगे। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को आप सपोर्ट कीजिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कीजिए। और इस डिवाइस का अगर आपको charging test, BGMI gaming review video देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो ओके गाइस, बात करें फीचर्स के बारे में, सबसे पहले सेटिंग्स के कुछ मेन ऑप्शन से हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं battery percentage, network speed, refresh rate, display की सेटिंग कैसे आप अनेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है डिस्प्ले में डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस का। तो अगर आपको अनेबल करना है डिस्प्ले का साइज़, डिस्प्ले का साइज़ स्मॉल या लार्ज करना है तो यहाँ से आप स्मॉल या लार्ज अपने अकॉर्डिंगली जो आपका रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। फ़ॉन्ट का साइज़ भी यहाँ से स्मॉल या लार्ज कर सकते हैं। और इस डिवाइस में वन ट्वेंटी एट्स रिफ्रेश रेट आपको मिलता है, तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। स्मार्ट स्विच पे अगर आप टैप करते हैं तो अपने अकॉर्डिंगली चेंज कर लेगा रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। और अगर आपको चाहिए यहाँ पर बैटरी परसेंटेज एंड नेटवर्क की कितनी स्पीड है तो स्टेटस बार के अंदर ये ऑप्शन आपको मिलेगा। अभी आप देख सकते हैं कितने के बी एम बी स्पीड है, तो ये ऑप्शन यहाँ से जा चुका है। इसको इनेबल करेंगे आपको मिल जाएगा। ऐसे ही बैटरी परसेंटेज का ऑप्शन है, बैटरी परसेंटेज अगर आप शो करना चाहते हैं तो यहाँ से अनेबल डिसेबल कर सकते हैं। आई प्रोटेक्शन मोड आपको मिलता है, तो अगर आप रात में फ़ोन को ज़्यादा यूज़ करते हैं आई प्रोटेक्शन मोड या डार्क थीम, यहाँ पर डार्क मोड को अनेबल कर सकते हैं। यहाँ पर आपका जो फ़ोन है पूरा डार्क हो जाएगा, तो ये आपको मिलता है। और बिना यूज़ करे स्क्रीन की लाइट कितने टाइम बाद ऑफ हो जाए अपने आप, तो यहाँ पर टाइमर आप सेट कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर आप यहाँ पर नोच लाइट एनेबल करना चाहते हैं, सिंपली प्ले स्टोर में जाइए, ये नोच के एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है। जो परमिशन आपसे मांगे वो आपको अनेबल करनी है। और अभी आप देख सकते हैं इसका जो साइज़ है, इसका जो शेप है, इसको अपने अकॉर्डिंगली इसका जो प्लेस है हॉरिजॉन्टली वर्टिकली अपने अकॉर्डिंग आप सेट कर सकते हैं। और बैटरी परसेंटेज भी आप यहाँ पर सेट कर पाएंगे और इसका जो स्पीड है वो भी आप कर सकते हैं। और इसमें डिफरेंट कलर का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो कलर अगर आपको ऐड करना है तो ये भी आप यहाँ पर ऊपर स्टेटस बार में नोच के अराउंड में आप यहाँ पर ऐड कर पाएंगे। नेक्स्ट अगर आपको always on display enable करना है, इसमें एम्बिएंट लाइटिंग का चार्जिंग एनिमेशन तो आपको मिल जाती है, बट यहाँ पर आपको always on display का ऑप्शन नहीं मिलता है। तो ऐसे में प्ले स्टोर में जाइए, always on display search कीजिए, ये एप्लीकेशन आपको मिलेगी, परमिशन आपको अलाउ करनी है। तो ये ऑप्शन वैसे एमोलेड डिस्प्ले वाले डिवाइसेस में आपको मिलते हैं, तो यहाँ से आपको सर्विस को अनेबल कर देना है, बट इसमें आप अनेबल कर पाएंगे। वॉच फेसेस में आप देख सकते हैं काफ़ी सारे वॉच फेसेस आपको मिल जाते हैं। जो भी आपको अनेबल करना है सिंपली टैप कीजिए, जैसे ये अनेबल करना है सेव पे टैप करेंगे अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर लॉक स्क्रीन के ऊपर ये यहाँ पर आ चुका है। साथ में डे एंड डेट आपको मिलेगा एंड साथ में जो नोटिफिकेशन आएगा वो भी नीचे आपको शो करेगा। और इसके अंदर यहाँ पर स्टिकर्स आपको मिल जाते हैं। अगर आपको कुछ और यहाँ पर स्टिकर ऐड करने हैं, जैसे साइकिल का स्टिकर है, तो ये भी हम चेक कर लेते हैं इसको सेव करके। तो ये आप देख सकते हैं लाइव आपको मिल जाता है। सिस्टम पे अगर आप टैप करेंगे तो यहाँ से सिस्टम नेविगेशन, मल्टी यूज़र वगैरह के ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पर अगर आपको बटन पसंद नहीं है तो पहले से यहाँ से सबसे पहले यहाँ पर इसका जो शेप है, इसका जो स्टाइल है लेफ्ट या राइट कॉर्नर पर यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग। यहाँ से गेस्चर आप अनेबल कर सकते हैं। बैक जाने के लिए सिंपली आपको स्लाइड लेफ्ट या राइट करना है, बैक चले जाएंगे। स्लाइड अप करेंगे तो यहाँ पर होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। स्लाइड अप करके होल्ड रखेंगे तो यहाँ पर आपका रिसेंट ऐप ओपन हो जाएगा। तो ऐसे दोस्तों यहाँ पर गेस्चर को आप अनेबल कर सकते हैं। बाकी जो गेस्चर की सेटिंग्स है नीचे आपको मिल जाती है। और ये आपको रिसेंट ऐप मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे आईफोन में आपको मिलता है ये सिंगल रिसेंट ऐप है, बट इस ऑप्शन पे अगर आप टैप करते हैं तो जैसे MIUI में आपको मिल जाता है वैसे भी आपको मिलता है। अगर आप चाहते हैं यहाँ पर एक पेज पर आपको काफ़ी सारे रिसेंट ऐप शो करें तो ये भी ऑप्शन यहाँ से आपको मिल जाता है। और कोई एप्लीकेशन अगर आप ओपन करते हैं, जैसे प्ले स्टोर मैंने ओपन किया जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके साइड में ये ऑप्शन आपको मिलता है। यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन का सपोर्ट आपको मिलता है, इस पर टैप करेंगे स्प्लिट स्क्रीन आपका ओपन हो जाएगा एंड साथ में दूसरी एप्लीकेशन को भी आप एक्सेस कर पाएंगे एंड स्लाइड डाउन करेंगे तो वो एप्लीकेशन ऑफ हो जाएगी। तो यहाँ पर ये ऑप्शन आपको मिल जाता है। बाकी यहाँ पर जैसे ये एप्लीकेशन हमने ओपन की तो ऐसे भी सिंपली स्लाइड अप करके भी स्प्लिट स्क्रीन आप ओपन कर सकते हैं या फिर वहाँ से भी आप ओपन कर पाएंगे। तो ये काफ़ी बढ़िया शॉर्टकट आपको मिल जाता है। मल्टी यूज़र का ऑप्शन आपको मिल जाता है। एक ही फ़ोन में दो फ़ोन की तरह अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो ऐड गेस्ट का ऑप्शन आपको मिलता है, इस पर टैप करेंगे यहाँ तो, तो यहाँ से गेस्ट मोड आप अनेबल कर सकते हैं एंड यहाँ से रिमूव गेस्ट मोड का ऑप्शन है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गेस्ट मोड ओपन हो चुका है। तो ये गेस्ट मोड का ऑप्शन है जो आपके एप्लीकेशन सेटिंग्स है वहाँ पर प्राइमरी मोड में है तो इसमें आपको शो नहीं करेगा। तो यहाँ से इसको आप ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। वापस सेटिंग में जाएंगे तो इसको आप यहाँ से ओनर पे शिफ्ट करेंगे तो यहाँ पर ओनर मोड आपका अनेबल हो जाएगा। और फ़ोन क्लोन अगर आप करना चाहते हैं, जैसे सिस्टम क्लोन का बाकी ब्रांड्स में ऑप्शन आपको मिलता है, यहाँ से टर्म एंड कंडीशन को एग्री करके फ़ोन क्लोन ऑप्शन को आप अनेबल कर सकते हैं। तो मल्टी यूज़र फ़ोन क्लोन ये ऑप्शन आपको मिल जाता है। बाकी यहाँ पर शॉर्टकट्स का ऑप्शन आपको मिलता है, तो इसके अंदर वन एडिट मोड वगैरह एंड गेस्चर काफ़ी सारे ऑप्शन आपको मिलते हैं। तो इनको अनेबल करने के लिए वन एडिट मोड जैसे मैं यहाँ पर अनेबल कर देता हूँ। तो इसको अनेबल करने के लिए सबसे पहले आपको अनेबल करना है। गाइस आजकल जो डिस्प्ले है स्मार्टफोन्स की काफ़ी बढ़िया आपको मिल जाती है। तो सिंगल हैंड से जैसे ऊपर से अगर आपको एक्सेस करना है तो सिंगल हैंड से फ़ोन को यूज़ करना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है। ऐसे सिंपली यहाँ से आप अगर लेफ्ट एंड राइट स्लाइड करेंगे, ऐसे आपको स्लाइड करना है जो कि वीडियो भी आप देख सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं वन एडिट मोड आपका अनेबल हो चुका है। ऐसे आपको सिंपली स्लाइड करना है, इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पर इसका जो साइज़ है वो भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। एंड इसको यहाँ से ऑफ करेंगे तो वन एडिट मोड भी आपका यहाँ पर ऑफ हो जाएगा। स्मार्ट मोशन पे अगर आप टैप करेंगे, सबसे पहले इसको आपको इनेबल करना है। रेज टू वेक ऑप्शन है, डबल टैप टू लाइट, तो डबल टैप करके स्क्रीन को यहाँ पर ऑन कर सकते हैं और डबल टैप करके यहाँ पर खाली जगह पे स्क्रीन को आप ऑफ भी कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन अगर आपको इनेबल करने हैं तो इनेबल कर सकते हैं। स्मार्ट वेक ऑप्शन है तो इनको इनेबल कर सकते हैं। स्लाइड अप करके अनलॉक करना है या फिर स्लाइड डाउन करके फ़ोटो अगर आपको कैप्चर करनी है, एम ड्रॉ करके अगर आप म्यूज़िक प्ले करना चाहते हैं यहाँ से आप अनेबल कर सकते हैं, या फिर हॉरिजॉन्टली स्वाइप करके ऐसे स्वाइप करेंगे तो म्यूज़िक आप चेंज कर सकते हैं, या फिर एफ यहाँ पर ड्रॉ करेंगे लॉक स्क्रीन पर तो यहाँ पर फेसबुक आप अनेबल कर पाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पर एम ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पर जो म्यूज़िक है वो यहाँ पर अनेबल हो चुका है एंड स्वाइप करके इसको आप चेंज कर सकते हैं। तो ऐसे यहाँ पर एक गेस्चर आपको मिलते हैं एंड यहाँ पर ड्रॉ ई पे अपने अकॉर्डिंगली जो गेस्चर है वो यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। कोई एप्लीकेशन जैसे आप चाहते हैं बीच में यहाँ पर ओपन हो, कैलकुलेटर एप्लीकेशन ओपन हो, जैसे मैं इसको सेट करता हूँ तो अब ई यहाँ पर ड्रॉ करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर कैलकुलेटर एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है। तो ऐसे ये सारी सेटिंग आपको मिलती है और कैलकुलेटर के अंदर आप देख सकते हैं इसको अगर आप रोटेट करना चाहते हैं, साइन कोस टेन अगर आपको कैलकुलेट करना है तो यहाँ से आप कर पाएंगे। करेंसी रेट अगर आपको कैलकुलेट करना है सिंपली इस पर टैप करेंगे, करेंसी रेट है तो वो आपको मिल जाता है, जो लाइव रेट है उस तारीख का पर्टिकुलर टाइम का, तो सब कुछ आपको शो करेगा एंड मोस्टली करेंसी का सपोर्ट आपको मिल जाता है। और फ़ोन को शेक करके फ्लैश लाइट अगर आप ओपन करना चाहते हैं तो ये ऑप्शन भी यहाँ से आप अनेबल कर पाएंगे। क्विक एक्शन का ऑप्शन आपको मिल जाता है तो यहाँ से क्विक एक्शन की हेल्प से ये सारे ऑप्शन को अनेबल कर सकते हैं। तो इसमें कैमरा को अगर आप सेट करना चाहते हैं या फिर कोई पर्टिकुलर एप्लीकेशन को अगर आप सेट करना चाहते हैं तो ये भी यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। जैसे मैं ब्राउज़र को सेट करता हूँ तो इसको आप सेट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं यहाँ पर कॉलिंग करते हुए कॉलिंग करते हुए अगर आप फ्लैश लाइट अनेबल करना चाहते हैं, जैसे आईफोन में आपको मिलती है रेडमी के डिवाइसेस में, तो इसको यहाँ से आप अनेबल कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर आप ambient lighting charging effect enable करना चाहते हैं तो यहाँ पर एमोलेड डिस्प्ले आपको नहीं मिलती, I P S L C D panel है, बट फिर भी यहाँ पर डायनेमिक इफेक्ट्स पे अगर आप टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको एम्बिएंट लाइट इफेक्ट का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से इसे आप शेड्यूल भी कर सकते हैं, इतने टाइम से इतने टाइम तक ऑटोमेटिकली अनेबल हो जाए, या फिर किसी का कॉल आए तो एम्बिएंट लाइटिंग यहाँ पर अनेबल हो, तो ये भी आप अनेबल कर सकते हो। ऊपर से सबसे पहले आपको अनेबल करना है। Light effect for incoming call यहाँ से आप अनेबल कर सकते हैं, किसी का कॉल आएगा तो ऐसे इफेक्ट यहाँ पर साइड से यहाँ पर रोटेट होंगे, जो कि जनरली बाकी ब्रांड्स के डिवाइसेस में एमोलेड डिस्प्ले वाले डिवाइसेस में मिलता है, बट यहाँ पर ये ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। कलर भी आप यहाँ पर पर्टिकुलर कलर भी लगा सकते हैं, इसकी ट्रांसपेरेंसी को अपने अकॉर्डिंगली इंक्रीज़ कर सकते हैं। इसको अगर आप थोड़ा चौड़ा करना चाहते हैं, इसकी विड्थ को नैरो या वाइड करना चाहते हैं तो काफ़ी कमाल का ऑप्शन है। बाकी आप कमेंट करके बता सकते हैं आपको ये ऑप्शन कैसा लगा। नोटिफिकेशन ऐप का ऑप्शन आपको मिलता है, तो किस एप्लीकेशन के नोटिफिकेशन पर आपको इसे एम्बिएंट लाइटिंग को इनेबल करना है ये भी यहाँ से आप इनेबल कर सकते हैं। और नोटिफिकेशन के लिए जो लाइट इफेक्ट है यहाँ पर आपको सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिल जाता है। यानी इनकमिंग कॉल के लिए डिफरेंट लाइट इफेक्ट आप सिलेक्ट कर सकते हैं, इसके लिए डिफरेंट आप कर सकते हैं। और चार्जिंग एनिमेशन अगर आपको ऐड करनी है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला ऐसा डिवाइस मैंने देखा जिसके अंदर चार्जिंग एनिमेशन इतनी सारी आपको मिलती है, आठ एनिमेशन आपको मिल जाती है। तो जो आपको अनेबल करनी है चार्जिंग के लिए वो आप अनेबल कर सकते हैं। और साथ में अगर आप लैपटॉप से कनेक्ट करते हैं यूएसबी केबल की हेल्प से या फिर चार्जिंग के टाइम यहाँ पर यूएसबी इंसर्ट की भी नीचे से एनिमेशन आप चेंज कर सकते हैं। तो ये यार मुझे काफ़ी बढ़िया लगी। स्क्रीन की ऑन ऑफ एनिमेशन कैसी आपको चाहिए आप देख सकते हैं, फेड वाली एनिमेशन चाहिए या फिर ऐसे यहाँ से रोटेट हो, या फिर आप देख सकते हैं यहाँ पर अप से डाउन आए यहाँ पर, तो अपने अकॉर्डिंगली ये भी यहाँ पर अनेबल डिसेबल कर सकते हैं। फेस की यहाँ पर फेस अनलॉक की जो एनिमेशन है कैसा आपको यहाँ पर लोगो मिले तो ये भी आप चेंज कर सकते हैं। इसमें भी काफ़ी ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। और डिवाइस को अनलॉक करने की एनिमेशन होम स्क्रीन पर जैसे आप एंटर करेंगे तो कैसे एनिमेशन आपको चाहिए, फ्लाई आउट एनिमेशन, तो ये भी यहाँ पर आपको मिल जाती है, फ्लाई इन एनिमेशन या फिर लेयर के साथ, तो ये काफ़ी बढ़िया एनिमेशन आपको मिलती है। बाकी रियलमी, रेडमी, सैमसंग भी मैंने यूज़ किया, वहाँ पर इतने सारे ऑप्शन नहीं है। आई मैनेजर पे अगर आप टैप करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑप्टिमाइजेशन का, सिक्योरिटी स्कैन का और क्लीन का ऑप्शन आपको मिल जाता है। तो यहाँ से जो अपना स्टोरेज है उसको क्लीन कर सकते हैं, कितना स्टोरेज यहाँ पर फ्री बचा है। एंड यहाँ से जो व्हाट्सएप का डाटा है, नॉर्मल वीडियो, फोटो, यहाँ से आप क्लीन कर पाएंगे। गेम मोड अगर आप अनेबल करना चाहते हैं तो आई मैनेजर के अंदर आपको अल्ट्रा गेम मोड मिल जाता है। यूटिलिटी के अंदर अगर आप स्लाइड बार यहाँ पर अनेबल करना चाहते हैं गेम मोड के अंदर, ई स्पोर्ट्स मोड अनेबल करना चाहते हैं या फिर नहीं, auto play with screen off, तो ये भी यहाँ से आप अनेबल डिसेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पर पिक्चर एंड पिक्चर मोड भी आप यहाँ पर अनेबल कर सकते हैं। तो कैसे इसको एक्सेस करना है तो वो मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। तो इसमें प्लस पे टैप करके जो गेम आप ऐड करना चाहते हैं वो आप ऐड कर पाएंगे। जैसे मैं यहाँ पर बीजीएमआई मैंने ऐड किया है तो इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर जो गेम मोड है कुछ ऐसा आपको मिल जाता है। तो कॉर्नर से सिंपली आपको स्लाइड करना है, ये आइकन आपको मिलता है। सीपीयू जीपीयू की डिटेल यहाँ पर आपको शो करता है और कितना बैटरी है वो भी आपको शो करेगा। गेम मोड आपको मिलता है, battery save mode, balanced and performance mode, and इसके अंदर डिफरेंट कलर के एनिमेशन आपको मिल जाती है। यहाँ पर वाइब्रेशन का ऑप्शन है, ये आपको मिलता है। ई स्पोर्ट्स मोड अगर आप अनेबल करते हैं तो यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन काम नहीं करेगा, तो इसको भी अनेबल कर सकते हैं। वैसे वॉइस चेंजर का भी ऑप्शन आपको मिलता है। तो अगर आप यहाँ पर गेमिंग करते हुए एआई की जैसे रोबोटिक अनेबल करना चाहते हैं, सिंपली इस पर टैप कीजिए एंड रिकॉर्डिंग पे सिंपली आपको टैप करना है। एंड यहाँ पर अभी आप जो भी बोलेंगे तो वही बार बार यहाँ पर रिकॉर्ड होगा। एंड डन पे टैप करके उसको आप सुन सकते हैं या फिर सामने वाला भी जो भी प्ले करेगा उसको भी सुनाई देगा। एंड कमांडर की भी आपको मिलती है और इसमें चाइल्ड या काउ बॉय, तो जैसे आप चाहते हैं अपने अकॉर्डिंगली सेट कर सकते हैं। और इसके अंदर स्क्रीनशॉट अगर आप कैप्चर करना चाहते हैं, अगर आप यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग कैप्चर करना चाहते हैं तो वो भी आप कर पाएंगे। एंड लॉन्ग स्क्रीनशॉट का भी इसके अंदर ऑप्शन आपको मिलते हैं। और ब्राइटनेस लॉक करना चाहते हैं ये भी आप कर सकते हैं। और गेमिंग करते हुए जैसे कि आप यहाँ पर आउट हो गए, अगर आप चाहते हैं कि टीम का मैच चलता रहे, बैटरी आपको सेव हो, तो यहाँ पर ये ऑप्शन को अनेबल करेंगे तो गेम आपका चलता रहेगा। बट यहाँ पर स्क्रीन फ्लोटिंग विंडो अगर आपको अनेबल करनी है, सिंपली स्लाइड अप आपको करना है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्लोटिंग विंडो आपकी आ चुकी है।
तो सिंपली इस पर टैप करेंगे, यहाँ से कॉर्नर से साइज़ एडजस्ट करने का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। एंड यहाँ से उसको साइज़ एडजस्ट कर सकते हैं, यहाँ से क्लोज करने का ऑप्शन है। नेक्स्ट अगर आप यहाँ पर होल्ड करके रखेंगे स्क्रीन पर कहीं पर भी तो ये आपको वॉलपेपर का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर ये सारे वॉलपेपर आपको मिलते हैं, तो चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर लास्ट में अगर आप टैप करेंगे तो यहाँ से जो वॉलपेपर्स है कैटेगरी पे जाकर यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। एंड यहाँ से फ़ॉन्ट वगैरह आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से थीम स्टोर है, तो ये थीम अगर आप डाउनलोड करके अप्लाई करना चाहते हैं तो ये भी आप कर सकते हैं। और अगर आपको ये three D live electric wallpaper चाहिए, इसके अंदर काफ़ी सारे वॉलपेपर आपको मिलते हैं, तो इसके लिए इंस्टाग्राम, ट्विटर पर या फिर टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर लीजिए। तो इसके लिए डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर आप यहाँ पर कोई एप्लीकेशन को रिमूव करना चाहते हैं, सिंपली यहाँ पर होल्ड करके रखना है, रिमूव पे टैप करेंगे। दोबारा अगर आप होल्ड करेंगे तो यहाँ पर विजिट्स का ऑप्शन आपको मिल जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया विजिट का ऑप्शन है। अगर आपको यहाँ पर कोई नोट्स यहाँ पर ऐड करना है तो ये आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। सिंपली होल्ड करके रखेंगे, ड्रैग आपको कर देना है। और यहाँ पर जैसे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एल्बम का गैलरी के अंदर जो भी फीचर्स हैं, जो भी फ़ोटोज़ हैं एंड यहाँ पर जो वॉलपेपर हैं वो आपको मिलेंगे। एंड यहीं से ऐसे ही दोस्तों यहाँ पर जो वेदर है वो भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो विजिट्स का काफ़ी बढ़िया ऑप्शन आपको मिलता है। और ये यहाँ पर ऐप का ऑप्शन आपको मिल जाता है। एंड ये ऑप्शन आप यहाँ से भी एक्सेस कर सकते हैं। सिंपली स्लाइड अप करेंगे तो ये ऐप ड्रॉअर है, यहाँ से विजिट्स हैं। तो जो भी आपको, अगर आपको गूगल ऐड करना है, गूगल सर्च बार, तो वो भी यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। सिंपली इस पर टैप कीजिए, ये यहाँ पर टच एंड होल्ड करके कर सकते हैं। टच एंड होल्ड रखेंगे तो यहाँ पर आपको होम सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपको ऐप ड्रॉअर डिसेबल करना है, स्टैंडर्ड पे टैप करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं ऐप ड्रॉअर यहाँ से डिसेबल हो चुका है। वापस अगर आप जाएंगे तो यहाँ से आप अनेबल कर सकते हैं, तो ऐप ड्रॉअर वापस से आपका आ जाएगा। रोम स्क्रीन पर कितने आइकन्स आपको चाहिए एक साथ, तो इसमें आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। एक साथ आप देख सकते हैं पांच एप्लीकेशन एक साथ आपको चाहिए, छः यहाँ पर फाइव बाई सिक्स। तो इसमें आप देख सकते हैं अभी फोर बाई सिक्स पे टैप करेंगे तो यहाँ पर एक साथ चार एप्लीकेशन आपको मिलेगी, फाइव बाई सिक्स पे पाँच आपको मिलेगी। तो अपने अकॉर्डिंग, अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप एडजस्ट कर सकते हैं। और एप्लीकेशन को राउंडेड कॉर्नर या फिर स्क्वायर बॉक्स में इनेबल करना है तो यहाँ पर इस पर टैप करें, स्क्वायर बॉक्स है, सर्कल बॉक्स है एंड इस पर यहाँ पर स्क्वायर बॉक्स है, स्मॉल या लार्ज इसका साइज़ आप कर सकते हैं। और स्लाइड डाउन करेंगे तो क्या ओपन हो, नोटिफिकेशन सेंटर जैसे मैंने यहाँ पर एनेबल किया है, तो ऊपर से अभी आपको ज़रूरत नहीं है, नीचे से अगर आप स्लाइड डाउन करेंगे तो यहाँ से भी डायरेक्टली यहाँ पर नोटिफिकेशन सेंटर ओपन हो जाएगा या फिर सर्च आप ओपन कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर साउंड की सेटिंग यहाँ से आपको मिल जाती है, इसकी भी खुद की कस्टमाइज आप कर पाएंगे। यहाँ से फ़ोन की रिंगटोन है तो काफ़ी रिंगटोन आपको मिल जाती है, अपने अकॉर्डिंगली सेट कर सकते हैं। कस्टम रिंगटोन पे टैप करेंगे तो अपने अकॉर्डिंगली जो आप डाउनलोड करते हैं वो भी आप चेंज कर पाएंगे। ऐसे ही यहाँ पर कोई भी नोटिफिकेशन आता है, अलार्म रिंगटोन, तो ये भी आप अपने अकॉर्डिंगली कस्टमाइज़ कर सकते हैं। काफ़ी रिंगटोन आपको मिल जाती है। और डायल पैड, कोई भी डायल पैड पे नंबर अगर आप डायल करेंगे उसकी टोन आपको सुनाई दे तो ये भी इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। स्क्रीन को लॉक या अनलॉक करें तो उसकी साउंड आपको मिले। चार्जिंग साउंड है, टच साउंड है, एंड स्क्रीनशॉट कैप्चर करने का साउंड है तो वैसे थ्री फिंगर डाउन करके स्क्रीनशॉट कैप्चर कर सकते हैं। एंड यहाँ पर जो वॉल्यूम बटन है एंड साथ में जो पावर बटन एक साथ प्रेस करेंगे, ये भी यहाँ पर आप ऐसे भी स्क्रीनशॉट कैप्चर कर सकते हैं। यहाँ पर टच करते हुए वाइब्रेशन आपको मिले, अगर आप यहाँ पर टैप करते हैं या फिर कीबोर्ड से टाइप करते हैं, इसे अनेबल डिसेबल कर सकते हैं। या फिर यहाँ पर वाइब्रेट आपको मिले दूसरी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन में, ये भी आपको मिलता है।
तो ये सारी सेटिंग्स आपको मिलती है इस डिवाइस में। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना और कमेंट करके बताइए सबसे बढ़िया फीचर आपको इस डिवाइस का कौन सा लगा। और इसकी अगर आपको बाकी वीडियोस देखनी है, चार्जिंग टेस्ट इसका, बीजीएमआई गेमिंग रिव्यू, इसका चार्जर अगर आपको परचेज करना है, बैक कवर टेम्पर्ड ग्लास अगर आपको परचेज करना है, डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स हैं। So that's all for today's video. जल्दी मिलेंगे एक और ऐसी न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।